Hi guys, welcome और welcome back to my channel Triple P Corner. Hope you are doing well. So today's I am sharing you haldi makeup look. तो ये ना makeup look मैंने मिनिमल सा ही किया हुआ है और थोड़ा सा हटके भी है। तो अगर आपको ये makeup look पसंद आता है तो मेक श्योर इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। अगर आपने नहीं किया हुआ है तो, और किया हुआ है तो thank you so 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 much. और ये वीडियो पूरा देखना बिल्कुल भी मत भूलिए, बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो है और बहुत अच्छा makeup look मैंने इसमें क्रिएट किया हुआ है। तो चलो फिर इससे वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइज़, अगर आप मेरे रेगुलर व्यूअर्स हैं तो आपको पता ही होगा कि मैं सबसे पहले स्किन केयर करती हूँ, और अगर आप नहीं करते हो तो मेक श्योर कर लीजिए। अगर आप मुझे हर रोज़ देखते हो तो आपको पता ही होगा कि मैं स्किन केयर करे बिना कोई भी makeup look नहीं करती हूँ। उसके साथ साथ जब मैं सुबह उठती हूँ ना, तब मेरा जो भी मॉर्निंग केयर है, नाइट में जो भी स्किन केयर है, या फिर वीकली जो भी स्किन केयर है, उसके मैंने अलग-अलग वीडियो बनाए हैं और वो वाले वीडियो आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, उनकी लिंक, तो आप उन्हें ना वॉच कर सकते हो। तो आपको पता चलेगा कि मैं किस तरह से स्किन केयर करती हूँ और कौन से प्रोडक्ट मैं यूज़ करती हूँ। तो यहाँ पे मैं वो मेंशन नहीं कर रही हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं किस तरह से अपना स्किन केयर जो है वो अपना कर लिया है और उसके बाद ही मैं अपना जो भी makeup है वो स्टार्ट कर रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने ये स्विस ब्यूटी का जो प्राइमर प्लस हाईलाइटिंग प्राइमर है, ये इल्यूमिनेटर भी आप इसे कह सकते हो। तो बेसिकली ये है, तो इसे मैं अच्छे से लगा लिया है, उसे मैं ब्लेंड कर रही हूँ ब्रश की हेल्प से। तो आपको ना इसे अच्छे से ब्लेंड करना है, इसकी वजह से अपने फेस के ऊपर अलग से शाइन आ जाती है और आपका makeup है वो ग्लोई लगता है। और जब बाहर निकलोगे तो आपका makeup ना इतना ग्लोई लगेगा कि मुझे वो पर्सनली बहुत पसंद आता है। मतलब ऐसे नहीं होता है कि आपको अगर स्वेट भी आया ना तो भी वो ग्लो है ना वो कहीं नहीं जाएगा, वैसे का वैसा रहता है। तो मुझे वो पर्सनली बहुत पसंद आता है। उसके बाद यहाँ पे मैंने बायोटिक का ये फाउंडेशन ट्राई किया है। सबसे पहले ये मैंने बाय किया था मेरे नायका हाउल में, तो अगर आपने देखा होगा तो आपको पता होगा। तो ये वाला फाउंडेशन मैं आज ही ट्राई कर रही हूँ और ये मुझे जब मैं ट्राई किया तब मुझे पर्सनली बहुत अच्छा लगा। ये बहुत अच्छा फाउंडेशन है, आपको ना इसे बहुत कम अमाउंट में लगाना होता है।
और फिर आपको इसे अच्छे से ब्लेंड करना होता है। तो बेसिकली यहाँ पे मैंने बहुत ज़्यादा लिया था, इसलिए मैं यहाँ पे इसे ज़्यादा लगा रही हूँ। लेकिन मैंने फिर ना इसे मतलब जो ब्यूटी ब्लेंडर से हम जब इसे ब्लेंड करते हैं तो ब्यूटी ब्लेंडर में आधा लग जाता है, तो इसीलिए मैं इसे ज़्यादा लगा देती हूँ। अगर आप ब्रश से ब्लेंड कर रहे हो तो कम ही लगाओ, तो उससे क्या होगा कि आपका जो भी look है ना वो अच्छा आएगा। और ये ना थोड़ा सा हैवी look makeup look बनाना था, तो इसीलिए मैंने इसे ज़्यादा भी लगाया है, तो ये भी एक रीज़न है इसका। तो मैं ना बेसिकली अंडर आइज़ पर भी और जो हमारे आईलिड है ना वहाँ पे भी लगा लेती हूँ, क्योंकि कंसीलर हम तो लगाते ही लगाते हैं, लेकिन वहाँ पे फाउंडेशन भी लगा लीजिए, आपको एक अच्छी कवरेज भी मिलेगी। मतलब कभी-कभी कंसीलर जो होता है ना, हमें करेक्टर भी लगाना पड़ता है, तो करेक्टर लगाने की कोई ज़रूरत नहीं होती। अगर आपके ज़्यादा डार्क सर्कल नहीं है तो करेक्टर लगाने की कोई ज़रूरत नहीं होती है, बस आपको कंसीलर लगाना है इस तरह से और हो जाएगा आपका काम। तो यहाँ पे मैं फाउंडेशन को अच्छी तरह से ब्लेंड कर रही हूँ। तो फाउंडेशन ब्लेंड होने के बाद यहाँ पे मैं लगा रही हूँ कंसीलर। तो बेसिकली ये है इन कलर का कंसीलर। तो हाल ही में ये मैंने नायका हाउल में लिया था, जो मेरा चीपेस्ट नायका हाउल मैंने किया था ना, उसमें ये मुझे मैंने बाय किया था और सबसे अच्छा कंसीलर है ये। और मुझे इन कलर के प्रोडक्ट बहुत, सॉरी इन कलर नहीं, इनसाइड के प्रोडक्ट मुझे बहुत अच्छे लगने लगे हैं। और ये चीपेस्ट भी होते हैं, उसके साथ साथ ये ना वर्थ होते हैं। अगर आपको कोई भी makeup बाय करना है तो आप इनसाइड या फिर आप स्विस ब्यूटी, ब्लू हेवन इसके ऊपर भी जा सकते हो। उनके प्रोडक्ट जितने चीपेस्ट है उतने वो इफ़ेक्टिव भी है और वो बहुत अच्छे भी लगते हैं। मेरे पास उनके ही सारे प्रोडक्ट हैं, मतलब ज़्यादातर है। तो इसके बाद यहाँ पे मैं कर रही हूँ मेरा कॉन्टोर। तो कॉन्टोर के लिए यहाँ पे मैंने चूज़ किया है इनसाइड का कॉन्टोर प्लस हाइलाइटर स्टिक। तो वो सबसे पहले कॉन्टोर करने से पहले आपको ना जहाँ जहाँ कॉन्टोर करना है वहाँ वहाँ कर लेना है, क्योंकि आपका फेस नहीं तो फ्लैट लग सकता है, तो फ्लैट नहीं लगना चाहिए, सो इसीलिए आपको कॉन्टोर करना ज़रूरी है। इस वीडियो में आपको मैंने पूरी तरह से अच्छे से समझा लिया है कि makeup किस तरह से करना चाहिए सब कुछ। उसके बाद में यहाँ पे अपना जो भी कॉम्पैक्ट है वो लगा रहे, तो ये है जस्ट हर्ब का कॉम्पैक्ट। तो बेसिकली मैं आपको बताऊँ, मैंने जो कॉन्टोर किया है वो क्रीमी था, तो इसलिए मैंने उसके बाद कॉम्पैक्ट किया है। जो भी आपको क्रीमी प्रोडक्ट होते हैं ना वो कॉम्पैक्ट से पहले लगाओ और उसके ऊपर कॉम्पैक्ट करो। अगर आप पहले कॉम्पैक्ट लगाओगे और उसके ऊपर क्रीमी प्रोडक्ट लगाओगे तो कॉम्पैक्ट जो है ना वो क्रीज हो जाता है या फिर केकी लगता है। तो वैसा मत करो, वैसी भूल मैं भी पहले कर रही थी और अभी नहीं कर रही हूँ। तो पर्सनली मुझे ये बहुत अच्छा लगने लगा है और ये इफ़ेक्ट जो है ना वो भी बहुत अच्छा आता है। तो आप देख सकते हैं मैंने कॉम्पैक्ट कर लिया है, बेस्ट मेरा हो चुका है। अब मैंने कर लिया है अपने फेस को फिक्स makeup फिक्सर से, और ना थोड़ा सा आँख में चला गया था तो इसलिए बहुत मतलब दर्द हो रहा था उस टाइम पे। तो उस टाइम पे मैंने ना क्या किया, थोड़ी देर रुकी, फ़ैन ऑन किया और फिर मैंने makeup स्टार्ट किया। तो आप देख सकते हैं इसलिए मेरा makeup थोड़ा सा ना डल लग रहा है या फिर थोड़ा सा मेरे आँख से पानी भी निकला हुआ था, तो इसलिए वो मैंने टिश्यू पेपर से वेट कर लिया था इसके बाद। और उसके बाद मैंने आईब्रो सेट किए और अपना आई makeup जो है वो मैंने स्टार्ट किया है। तो ये जो पैलेट है वो है अपना एस एफ आर का हेटेड विद लव पैलेट। और बेसिकली गाइस इस पैलेट के सभी जो कलर है ना वो बहुत एक्स्ट्रा पिगमेंटेड है। ये पैलेट मैंने कुछ छः सौ साढ़े छः सौ में बाय किया था और ये साढ़े साढ़े छः सौ में बाय किया है, लेकिन मेरे लिए ये वर्थ है। अगर आपके पास कोई भी पैलेट नहीं है तो आप ये लीजिए और आपका पूरा makeup है वो किट बन जा सकता है, वो कोई भी और पैलेट की कुछ ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे मैंने पिंक और जो हमारा येलो है उसे मिक्स किया है और ये है गोल्डन शेड जो उसे मैं इनर पे लगा रही हूँ। तो बहुत अच्छे से look आ जाता है इसका। पर्सनली कहूँ ये जो मैंने किया है आई makeup ना, सबसे पहले मैं ना जब बैठी थी तब मेरा कुछ भी मतलब प्लान नहीं था आई makeup मैं ऐसे करूँगी वैसे करूँगी, लेकिन जब मैं बैठी मुझे लगा कि पिंक कलर चूज़ करते तो पिंक कलर चूज़ किया और लगा के देखा, मुझे पसंद आया। मैंने सोचा था नहीं अच्छा लगा तो मैं उसे पोंछ दूँगी और मैं दूसरा makeup करूँगी आई makeup, लेकिन वो अच्छा लगा और मैंने उसे ट्राई किया और पर्सनली कहूँ बहुत अच्छा लग रहा है। उसके बाद यहाँ पे मैं लाइनर लगा रही हूँ। तो बेसिकली ये लाइनर है ना मेबेलिन फिट मी का लाइनर है, कोरोसल लाइनर। तो मैं इसलिए लगा रही हूँ क्योंकि ये वाटरप्रूफ है और haldi के लिए तो वाटरप्रूफ चाहिए ही चाहिए, बहुत ज़्यादा मस्ती होती है haldi में तो इसीलिए। तो बेसिकली जो भी प्रोडक्ट मैंने यूज़ किए हैं ना तो वो वाटरप्रूफ ही है, तो इस तरह से। उसके बाद ये है हमारी इनसाइट की सॉरी स्विस ब्यूटी की काजल पेंसिल। उसके बाद ये इन कलर का मस्कारा, ये भी बहुत अच्छा वाटरप्रूफ है, बिल्कुल भी आपके मतलब आईलैश से हिलता डुलता भी नहीं है, तो ये बहुत अच्छा है। उसके बाद मस्कारा लगाने के बाद बारी आती है ब्लश और हाइलाइटर की। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे जो मेरा माई ग्लैम का ये ब्लशर पैलेट है या फेस पैलेट आप कह सकते हैं, तो उसको ना दो शेड थे तो दोनों को मिक्स करके मैंने यहाँ पर लगा लिया है। बहुत अच्छा शेड आया है। पर्सनली कहूँ ये वाला ना थोड़ा सा डार्क वाला होता है ना, मुझे पसंद नहीं आता है, लेकिन आज मुझे बहुत पसंद आने लगा है ये अभी तो, जब मैंने इसे ट्राई किया था तभी। तो हाइलाइटर के लिए बेसिकली मैंने जो इनसाइड की हाइलाइटर प्लस जो काउंटर स्टिक थी ना वो ही यूज़ की है। उसका भी हाइलाइटर मुझे इतना पसंद आया ना कि उसका ग्लो एक अलग सा ही प्रोवाइड कर रहा है वो, और सबसे अच्छा है वो, मुझे पर्सनली बहुत पसंद आया। मतलब जो भी क्रीमी होते हैं ना वो उतने ज़्यादा अच्छे ग्लो देता है पाउडर से भी ज़्यादा, तो लगता भी नहीं था कि मैंने कुछ लगाया है जब मैंने इसे लगाया था, मतलब इसे पाउडर ही नहीं लग रहा था, तो मुझे पर्सनली बहुत पसंद आया। उसके बाद ये माई ग्लैम की लिपस्टिक है, और इसका शेड होगा जो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूँगी। बहुत अच्छी लिपस्टिक है और ये वाटरप्रूफ है, अगर आप कुछ भी खाओगे ना तो भी नहीं हिलती है। तो इसके ऊपर मैंने ना, मुझे बहुत भूख लगी तो, तो मैंने इसके ऊपर ना सेव पूरी खाई थी। मुझे बहुत मतलब ऐसा मैंने एक look बनाया और ज्वेलरी डालने से पहले मैंने सेव पूरी खाई, तो भी ये लिपस्टिक आप बाद में देखना बिल्कुल भी makeup भी हिलना नहीं था, या फिर लिपस्टिक थी ना, आप देख सकते हैं अभी मैंने ना सेव पूरी खाई है और मैं फिर से अपना ज्वेलरी वो डाल रही हूँ। तो कुछ भी लिपस्टिक हिली डुली नहीं है, जैसी है वैसी रही है। मैंने उसके ऊपर फिर टी ली थी, सेवपूरी खाई थी, मुझे बहुत भूख लगी थी इसलिए। तो मेरा makeup वैसे का वैसा था। मुझे लिपस्टिक मस्त नहीं पसंद आई इसकी, मैंने इसे ट्राई भी किया था, तो नूडल्स भी मैंने खाए थोड़े से, तो वैसे का वैसा था। अगर आपको ये makeup look पसंद आता है तो मेक श्योर इस वीडियो को और लाइक कर देना, और मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए take care and bye bye.